हेलो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे पिछले क्लास में हमने क्लास 10 के पहला चेप्टर रियल नंबर्स का इंट्रोड़क्शन जाना था और आने वाले क्लासे में हम लोग यूकलेट्स डिविजन अल्गोरिद्म और यूकलेट्स डिविजन ल वाड़े में आगे तो फ्रेंड्स वात इस लमा क्या है लेमा का डिफिनेशन दिया गया है एलोमशन आप्को किसी भी किताब में मिल जाएगा लेकिन हम लोग अपने भाशा में इसको समझने की कोशिश करते हैं कि लेमा आखिर होता क्या हैे इसा सब्राइज data यह को प्रूफ करते हैं अभी मैं एक दोए ग्जांपल आपको बताऊंगा फिर आप समझ जाएगा जैसे के हमें कहा जाए कि यह प्रूफ किजिए यह दिशा है सामने जो डाइरेक्शन है यह नर्थ है ठीक है यह हम लोग को प्रूफ करना हो तो हम लोग जानते हैं हमारे पास एक स्टेटमेंट पहले से प्रूफ है कि सूरज पूरव से उगता है तो इसका यूज करके हम लोग दूसरा डाइरेक्शन नर्थ है इसको प्रूफ कर लेंगे अब मैथमेटिक्स के फिल्ड से एक एक्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि 12359 is an odd number यह एक स्टेटमेंट है ठीक है और अगर हम इसको प्रूफ करना चाहें तो कैसे करेंगे हमारे पास एक स्टेटमेंट पहले से है कि कोई भी odd number 2 से divisible नहीं होता है ठीक है तो उसी का यूज करेंगे और इसको टू से डिवाट करके देखते हैं होता है कि नहीं होता है तो यह नमबर 12359 टू से डिविजबल नहीं होगा तो हम लोग यह प्रूफ कर देंगे इस स्टेटमेंट को कि 12359 इसन और नमबर तो जो स्टेटमेंट हमारे पास पहले से प्रूफ था उसका यूज करके हमने इस स्टेटमेंट को प्रूफ कर दिया तो यही है लेमा आपका अब हम लोग देखते हैं कि यह आलगोरिद्म क्या है वाट इस एन अलगोरिद्म एस श्रीज आफ वेल डिफाइंड स्टेप्स विच गीव अप्रसीजर फॉर सॉल्विंग अ टाइप आफ प्रॉब्लम अलगोरिद्म जो है सिरीज है श्रिंखला है वेल डिफाइंड स्टेप्स का जो की हम लोगों को किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक तरीका प्रोवाइट करता है तो यह तो होगी डिफिनेशन उसका मतलब होगी आमभाशा में अब इसको एक्जाम्पल से समझते हैं जैसे एक सीरी है और यह स्टेप्स है अगर हम लोगों को छट पे चाड़ना होता है तो हम लोग एक एक स्टेप्स करके छट पे चाड़ते हैं और यह जो सीरी है आप देखेंगे कि एकदम सही तरह से एक श्रिंखला में है ठीक है जो स्टेप्स है एक के बाद एक है और उसके बाद जो हम लोग एक से दूसरे पर दूसरे से तीसरे पर इस तरह से हम लोग सबसे उपर यानि छट पे पहुंच जाते हैं तो यह जो अकेला एक-एक स्टेप्स है यह एक स्टेप्स है ठीक है तो यह अकेला स्टेप् के इसको हम लोग क्या करते हैं इंगलिश में स्टेयर ठिक है सीडी हम लोग छट पर चलने के लिए एक एक करके सीडी पर एकदम श्रिंखला में आगे बढ़ते के ऊपर चलते के और हम लोग टॉप फ्लोर पर पहुंच गया है तो इस तरह से जो है सो हम लोग किसी भी काम को क करने के लिए हम क्या करते हैं पहले यह करेंगे फिर उसके बाद यह करेंगे है ना इस तरह से हमारे माइंड में भी सेट होता है कि फॉस्ट स्टेप में यह करना है तो इसी तरह जो सभी स्टेप को मिला देते हैं यानि सभी स्टेप का कलेक्शन जो है सिरीज जो है वह कहल हम लोग board must rule का यूज़ करते हैं सबसे पहले इसमें क्या करेंगे हम लोग divide करेंगे ठीक है तो उसके बाद क्या करेंगे multiplication उसके बाद add करेंगे और अब last step में subject कर देंगे तो इस तरह से हमने इस question को simplify करने के लिए क्या किया एक के बाद एक step को follow किया है हमने ठीक है पहले divide किया फिर multiply किया फिर add किया फिर subtract किया अगर कोई भी step को हम लोग आगे पिछे कर देते ठीक है यहाँ पहले add कर देते उसके बाद divide करते फिर subtract करते फिर multiply करते तो यह हमारा simplification सही तरह से नहीं हो पाता उसी तरह किसी भी काम को करने के लिए हम लोग step wise जो है सो एक शिरिंखला में चलते हैं वो भी well defined करने का यह मतलब है कि एक के बाद एक सही तरह स ठीक है तो well defined तरीके से हम लोग आगे बरते हैं step wise तो किसी भी काम को कर लेते हैं तो यही जो है so well defined steps जो है किसी भी काम को करने का वो कहलाता है algorithm ठीक है यह mathematics में भी मैंने आपको एक example बता दिया और इससे पहले भी एक example बताया I hope कि आप लोग लेमा और algorithm को बहतर तरीके से स algorithm के बारे में जानेंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन दबा दें थैंक्स पर वाचिंग